हेलो अब्रिवन मायनमी सेकर आप देख रहे हैं यसके स्टडी आज हम फ्रेजल वर्ब श्रीज का साथ वाँ वीडियो इसी क्लास में याद कराने आले हैं इसमें 10 प्लस मोस्ट इंप्वार्टन फ्रेजल वर्ब है जो प्लास में ही याद करवाएंगे यह हमारा जो वर्ब ह इसमें रन है रन के साथ हम प्रेजल वर्ब क्लास में ही याद करने वाले हैं हमारा पहला वर्ड है रन डाउन डाउन मिंस आलोचना करना और रन डाउन मिंस एक मीनिंग और होती है हमारा आगला कोश्यन है रनठ रो मिंस सर्वरी निगा से देखना रन डाउन मिंस समात होना रन सौट आंफ मिंस होता है कंपर जाना रण अफ नउन भाग जाना रन अक्रास Vert अचानक मिलना meet across get across means भी होता है अचानक मिलना run into means भी अचानक मिलना run after run after means के बाद या किसी को follow करना किसी के पीछे run over run over means कुछलना हमारा पहला question है run down run down miss आलोचिना करना इसको याद कैसे रखेंगे run से run down miss नीचे अगर तुम run कम कर दिये down कर दिये तो तुमारे टीम वाले तुमारी आलोचिना करेंगे इससे हम याद करेंगे run down आलोचिना करना हमारा अगला question है run down miss आलोचिना करना होता है और एक run down मेंस होता है कमजोर होना run अगर तुम कम बनाया अर्थात कमजोर तुमारी टीम कमजोर हो गई इससे हम relate करके याद कर सकते है run down मेंस कमजोर होना इसका दो meaning है become big हमारा अगला question है हमारा अगला question है run throw run throw में सरसरी निगाशे देखना run throw अर्थात आप कोई run के लिए दोड़ रहा है तो throw करेंगे तो throw कैसे करेंगे सरसरी निगाशे देख लेंगे किधर player पहुचने आला है नहीं पहुचने आला है उधर ही throw कर देंगे तो इससे हम relate करके याद करेंगे run throw means सरसरी निगाशे देखना हमारा अगला question है run out run out means समाफ्थ होना कोई run out हो जाता है तो उसकी पारी क्या हो जाती है समाफ्थ हो जाती है run out means समाफ्थ होना expired हमारा अगला question है run sort of run sort of means होता है कम पढ़ जाना जैसे run sort of run कम पढ़ गया उसी से याद करेंगे sort means कम या छोटा तो याद करेंगे रहन सब्सक्राइब हर्थात याद करेंगे हम या दोड़ना होता है और गोई कमपनी चला रहा है वह बंद करके भाग गया वो अब बंद कर दी पूरी कंपनी अर्थात भाग गया इससे हम रिलेट करके याद कर सकते हैं run of means भाग जाना हमारा अगला question है run across run across means अचानक से मिलना get by a chance अचानक से मिलना इसको हम याद करेंगे run means दोड़ना across means across across run across get across meet across इन सभी का meaning एक ही होता है अचानक मिलना तो इसको हम याद करेंगे across across मतलब आप कहीं भी park कहीं भी आप कहीं भी जा रहे हैं और कोई across मिल गया इससे हम relate करके याद करेंगे across run across means अचानक मिलना हमारा अगला question है run into run into means भी अचानक मिलना होता है run across get across meet across run into इन सभी का मतलब होता है अचानक मिलना हमारा अगला question है run after run after means होता है किसी के बाद या follow करना तो run means दोड़ना के बाद मतलब किसी के बाद तुम दोड़ रहे हो इससे याद कर लेंगे हम आथानी से run after means किसी के बाद या follow करना हमारा आखरी question है last run over run over means कुचलना होता है run over means कुचलना run means दोड़ना होता है over means ऊपर किसी के ऊपर दोड़ गया कोई जैसे जैसे दोड़ होती है आर्मी की तो उसमें पता चलता है कई बच्चे उसमें कुचल गए हैं तो इससे हम याद कर सकते हैं run over means कुचलना क्रस अंडर अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को लाइक कीजी और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा आपसे फिर मिलते हैं नए दिन नए वीडियो में तब तक के लिए ठैंक्यो जाहें टेक केर बावाए